रुकिए रुकिए, घबराइए नहीं, ज्यादा घबराने की जरूरत नहीं है। बहुत सारे बच्चे जैसे नोटिफिकेशन देखे हैं SSC GD की, पूरे घबरा गए हैं, हिल गए हैं। हिलना नहीं है। क्यों नहीं हिलना है? क्योंकि अभी एग्जाम जनवरी में है और अभी महीना चल रहा अक्टूबर, यानी नवंबर, दिसंबर और जनवरी, 3 महीने का समय है। अब इसकी वजह से काफी बच्चे ऐसे चिंतित हो गए हैं कि सर समय ही नहीं मिला, वैकेंसी आ गई रात को, फॉर्म भर दिए। मोदी जी के सारे काम रात को ही होते हैं। लेकिन अब आपके पास में समय 75 दिन का है, चिंता करने की जरूरत नहीं है। SSC GD का जो सिलेबस है, 80 जो क्वेश्चन आने वाले हैं, मैं बता रहा हूं कहां से आने वाले हैं और कैसे उनको तैयार करना है, ठीक है। ज्यादा घबराने की जरूरत नहीं है। सबसे पहले तो आप घबराइए मत। क्यों नहीं घबराइए? क्योंकि आप इससे पहले जब आपको पहले पता था ना, इतने दिन तो पता था आपको कि 10 दिसंबर को नोटिफिकेशन आ जाएगी, फिर भी तो आप तैयारी नहीं कर रहे थे ना। तैयारी नोटिफिकेशन आने के बाद ही होती है असली, समझ में आई बात है। अब ये तो आपके पास में एक बहाना मिल गया कि रात को नोटिफिकेशन आ गई और फॉर्म भरना शुरू कर दिए। अरे भाई प्रभु, पहले से ही आपको पता रहते हैं, आपको 10 दिसंबर की नोटिफिकेशन का पता था, आप तैयारी कर रहे थे क्या? नहीं ना, अंतिम समय में ही तैयारी करते हैं। यानी वास्तविक जो तैयारी होती है वो 75 डेज भी होती है, इसलिए जो पिछली वैकेंसी आई है उनकी तैयारी भी 75 से 90 दिन में ही हुई है। अब बात यह है कि ये अचानक आपको बता दी, इसलिए आप हिल गए हैं। तो हिलना नहीं है, अब इसकी तैयारी कैसे करना वो सोचना है। जब कोई समस्या आती है तो उसका समाधान ढूंढना है, यह नहीं करना है कि समस्या क्यों आ गई। समस्या तो आएगी, जीवन है ये, ठीक है। और कंपटीशन का असली महत्व यह है कि दूसरों से आगे चलना है, लोहा लेना है, कि मुद्दते दलीलें करना तो सिर्फ वक्त गंवाना है। कसौटी खुद बताएगी कि पीतल है कि सोना है। अब तैयारी आपको जितना समय मिला है उतना ही सभी को मिला है, समझ में आई बात? किसी को ज्यादा कम नहीं मिला है। ऐसा नहीं कि उनको तो पहले से पता था और हमको आज पता चला है तो फिर आपकी चिंता जरूरी है, ऐसा तो नहीं है, नहीं है ना। अब कैसे तैयारी करनी है उस पर बात करते हैं। देखिए लाडलो, हर बार क्या होता है, नोटिफिकेशन के बाद ही 95% बच्चे तैयारी करते हैं। नोटिफिकेशन से पहले केवल 5% बच्चे या 10% बच्चे तैयारी करते हैं। अब इस बार फायदा आपको यह है कि ये 5 और 10% बच्चे भी नहीं, नोटिफिकेशन के बाद 100% बच्चे तैयारी करेंगे। यानी कोई भी अपने दिन से तैयारी नहीं कर रहा था, बस नॉर्मल वार्म अप सा चल रहा था, ठीक है। अब इसकी तैयारी कैसे की जाए उसके लिए देखो, 75 दिन का आपका समय है। तैयारी करने के लिए आपके पास में दो माध्यम है। अगर ऑनलाइन आपको तैयारी करनी है तो आप ऑनलाइन कर सकते हैं, ऑफलाइन करनी है तो ऑफलाइन कर सकते हैं। ऑनलाइन अगर आपको तैयारी करना है तो लाड लो, हमने Commando Academy APPLICATION डाउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर से, और मंजिल बैच शुरू कर दिया है। और ये बैच शुरू होगा 1/11 से, यानी 1 तारीख से, और अगले 75 दिन के अंदर अंदर आपका टोटल कोर्स करा दिया जाएगा इस बैच में। साथ में ये वैकेंसी अचानक आई, इसीलिए हम आपको लाइव क्लासों के साथ में ऑलरेडी रिकॉर्डेड क्लासें देंगे। उनका फायदा क्या होगा मैं अभी समझाऊंगा आपको। एक हजार क्लास रिकॉर्ड देंगे ताकि आप हर रोज उन क्लासों को, जैसे क्या करना है, मैं तो अगर आप डेली सोचिए कि एक घंटे की क्लास होगी तो उससे आपका कोर्स नहीं होगा, ठीक है, दो घंटे की क्लास होगी तो भी नहीं होगा। मान लो कोर्स हो भी गया तो आप कितना सीखे, एक बार कोर्स करने से ऐसा नहीं है कि सौ परसेंट आप सीख जाओगे, नहीं नहीं नहीं, नहीं ऐसा नहीं होगा। एक बार कोर्स करने से आप मैक्सिमम अगर ध्यान से पढ़ोगे तो सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट सीखोगे, जबकि आपको कितना सीखना है, हंड्रेड परसेंट। क्यों? क्योंकि आपको अस्सी में से सत्तर क्वेश्चन सही करना है, नौकरी लगना है तो, नहीं तो नौकरी लगेगी नहीं। क्यों नहीं लगेगी उसका रीजन भी जान लीजिए। उसका रीजन ये है कि लाडलो एज क्राइटेरिया तीन साल बढ़ा दिया गया है, तीन साल बढ़ा दिया गया है। तो जो ये तीन साल एज क्राइटेरिया बढ़ाया है ना, ये नहीं अब अट्ठारह से क्या हो गया लाडलो, छब्बीस। तो जो ये तेईस साल से ऊपर वाले बच्चे हैं ना, इन्होंने SSC GD के दो बार एग्जाम दे लिए हैं। अब इन्होंने जो दो बार एग्जाम दिए हैं ना लाडलो, तो इनको पूरा नॉलेज हो गया कि SSC GD में किस प्रकार के तो क्वेश्चन आते हैं, किस प्रकार पेपर को अटेंड करना है। और इस बार क्या किया कि अस्सी क्वेश्चन केवल साठ मिनट का समय दिया है। कितने मिनट का? साठ मिनट का समय दिया अस्सी क्वेश्चन के लिए। तो ये भी एक चैलेंज वाली बात हो गई, ठीक है। तो इसीलिए लाडलो अब एक बार में आपका ये नहीं प्रैक्टिस करोगे, क्या क्या करोगे। अब हमने इसीलिए किया है कि मंजिल बेच में आपकी लाइव क्लासें रहेगी, साथ में क्या रहेगी, जैसे मैंने अभी अभी बताया कि आपको पिचहत्तर दिन में तैयारी कैसे करनी है वो सीखे। सबसे पहले वो बच्चे जिनकी मैथ बहुत कमजोर है। हाँ, दूसरा ये मंजिल बेच है लाडो, ध्यान रखना, Commando Academy प्ले स्टोर से आप ले सकते हैं। अब मैं आपको बताता हूं आपको तैयारी कैसे करनी है, स्पेशली ध्यान से देखना लाडो। जो ऑफलाइन आना चाहता है अकेडमी में वो तो आ सकता है लाडो, ध्यान रखना पांच ग्यारह दो हजार बाईस से ऑफलाइन अकेडमी के बेच शुरू हो जाएंगे। नीचे दिए गए नंबर पे आप इसकी जानकारी ले सकते हो। इसमें SSC GD के लिए स्पेशली हमारा गारंटी बैच चलता है। पिछली बार गारंटी बैच का रिजल्ट इक्यावन में से चालीस बच्चे पास है, ठीक है। इसकी गारंटी रहती है रिजल्ट की, पेपर पास किया आपकी। अगर आप अकेडमी आना चाहते हो नीचे दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हो। अब अब आप ऑफलाइन या ऑनलाइन तैयारी कर रहे हैं तो आपको कैसे तैयारी करनी है उसके बारे में मैं आपको थोड़ी सी जानकारी दे देता हूं लाडलो। देखो अब जैसे आपको कम से कम पिचहत्तर दिन का समय है अपने लिए, स्टडी के लिए, शादी ब्याह मुकलावा मायरा वायरा सब भूल जाना है। अब कुछ नहीं करना सिर्फ पढ़ाई के अलावा, ठीक है। बैग उठाओ और एक मिनट का भी समय मत गमाओ, सिर्फ पढ़ाई करनी है पिचहत्तर दिन, ठीक है। और कम से कम बारह घंटे आपको स्टडी को टाइम देना है। बारह घंटे किस प्रकार निकालने हैं, जिन बच्चों को मैथ बिल्कुल नहीं आती उनको कैसे तैयारी करनी है। ज्यादातर जो समस्या है यही है कि गुरुजी मैथ नहीं आती और याद नहीं होता, ये दोनों समस्या। अब जिसको याद भी नहीं होता और मैथ भी नहीं आती, अब उसको कैसे निकाले, उसकी भी नैया पार होगी, ठीक है। कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, पैसे के पास चलकर समंदर भी आएगा, थककर ना बैठ मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी, मिलने का मजा भी आएगा। थकना नहीं है, हार नहीं मानना। कैसे होगा मैं बताता हूँ।
बारह घंटे ही, इससे ज्यादा आप देते हो वो आपकी मर्जी है। मेरे हिसाब से आप बारह घंटे देना। मैं आपको बता रहा हूँ कि पिछहत्तर दिन में कैसे तैयारी करना, मैं कैसे तैयारी किया। मैंने तो साठ ही दिन तैयारी की है और साठ में से ही सही ढंग से पैंतालीस दिन ही पढ़ा हूं मैं, और आप भी पढ़ सकते हो। साठ दिन बहुत होते हैं SSC GD की नौकरी लगने के लिए। देखो कैसे करनी है तैयारी। बारह घंटे को आपको किस प्रकार यूटिलाइज करना है। शुरुआत में जिन बच्चों को मैथ बिल्कुल नहीं आती उनको छह घंटे मैथ को देना है। कितने घंटे? छह घंटे। छह घंटे में से आपको क्या करना है लाड लो, तीन घंटे क्लासें लेनी है। अब आप बोलोगे गुरुजी तीन घंटे की APPLICATION पर क्लासें मिलेगी? बिल्कुल मिलेगी। आपको एक से डेढ़ घंटा लाइव क्लास रहेगी, उसके बाद में रिकॉर्ड क्लास रहेगी उसी टॉपिक की, तो आप उसको भी देखिए। आपको रिकॉर्डेड सभी कोर्स दो दो मिलेंगे, यानी दो दो टीचरों के द्वारा पढ़ाया हुआ कोर्स मिलेगा आपको। जिसकी समझ में आता है उसका ले लीजिए। मंजिल बैच में सिपाही बैच वाले बच्चे और मंजिल बैच वाले बच्चे, इनको डबल डबल क्लासें मिलेगी। तो तीन घंटे तो आप लीजिए लाइव क्लास, ठीक है। उसके अलावा तीन घंटे आप मैथ की कर दीजिए सेल्फ स्टडी। तब आप छह घंटे मैथ पढ़ोगे लाड लो, तब आप क्या करोगे, मैक्सिमम पैंतालीस से साठ दिन के अंदर, मैक्सिमम पैंतालीस से साठ दिन के अंदर मैथ का संपूर्ण कोर्स कर लोगे और सीख भी जाओगे। कितना परसेंट सीखने के चांस है इसमें? इसमें सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट सीख जाओगे, क्योंकि मुझे पता आप ध्यान से पढ़ोगे। आप अब आपकी फटी पड़ी है इसलिए आप ध्यान से पढ़ोगे, तो सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट सीख जाओगे। आपके पास में छह घंटे, मैंने बारह घंटा बोला, उसमें से छह घंटे, इस छह घंटे में से लाड़ दो, आपको बाकी जो समय देना है वो देना है दो से ढाई घंटा। किसको? जीके को। जीके, जीएस, स्पेशली इस पे फोकस करना आपको। करंट जीके हमेशा तीस मिनट के लिए पढ़नी है अभी से, क्योंकि करंट जीके के कम से कम बीस में से पांच क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। बीस में से पांच क्वेश्चन किसके आएंगे? करंट जीके के, यानी पच्चीस परसेंट जीके आप यहीं तैयार हो जाएगी। इसलिए करंट जीके आपको हमेशा तीस मिनट पढ़ना है, दो साल की पढ़नी है। विशेष करके करंट जीके में क्या पढ़ना है? सरकार की नीतियां पढ़नी है, सरकार की योजनाएं पढ़नी है, सरकार का बाहरी जो नई चीज़ें लागू किए उनको, उद्योग उद्यमों को लागू किए उनको, आर्थिक रूप से सरकार कितनी मजबूत है, कोरोना काल में सरकार ने क्या किया था, किसको पद्मश्री मिला, खेल रत्न पुस्तक, ये पढ़नी है, ठीक है। स्पेशली इन पे फोकस करना है। अंतर्राष्ट्रीय खेल हो गए, ओलंपिक खेल हो गए, राष्ट्रमंडल खेल हो गए, पुस्तकें हो गई बड़े बड़े लेखकों की, ठीक है, जिनको कुछ अवार्ड मिला वो हो गए, इनको विशेष करके आपको ध्यान देना है। करंट जीके पढ़नी पढ़नी है। और दो घंटे, बाकी दो घंटे में क्या करना है, एक घंटा आप जीके की लाइव क्लास ले सकते हो जो बच्चा बिल्कुल भी नहीं पढ़ा हुआ, और बाकी एक घंटे से ज्यादा समय आप सेल्फ स्टडी कर सकते हो। अब आपका समय कितना खर्च हो गया? साढ़े आठ घंटा, अभी भी साढ़े तीन घंटा है। हिंदी आप मेरे ख्याल से आप एक घंटा दीजिए, इसके अलावा ज्यादा देने की जरूरत नहीं है, क्योंकि हिंदी में व्याकरण नहीं है, लाड दो ध्यान रखना। संधि विच्छेद सीखने की जरूरत नहीं है, समास सीखने की जरूरत नहीं है, प्रत्यय सीखने की जरूरत नहीं है, उपसर्ग सीखने की जरूरत नहीं, कुछ भी नहीं। हिंदी तो सिर्फ एक लैंग्वेज है, कि आप कितना समझ पाते हो। नॉर्मली आप हिंदी समझ लेते हो कि नहीं, तो ये कहाँ से सीखोगे आप? एक घंटा लाइव क्लास ले लीजिए, मेरी हर रोज तीन बजे यूट्यूब पे क्लास होगी, आप ले लीजिए, आपका बेड़ा पार हो जाएगा। अब इसमें याद करने वाली चीजें क्या है? मुहावरे, लोकोक्तियां, समानार्थी, पर्यायवाची, विलोम शब्द, ठीक है, और एकार्थ अनेकार्थ, ये आप पढ़ सकते हो मैक्सिमम। ये हिंदी में पढ़ना, ये डेली आप एक घंटा पढ़ के कर सकते हो। अब आपके पास में फिर भी समय बच रहा है अभी ढाई घंटे का, उसमें क्या करना है? रीजनिंग। रीजनिंग की क्या करनी है, कम से कम एक से डेढ़ घंटा डेली प्रैक्टिस करिए लाइव क्लास में, और एक घंटा खुद से पढ़िए। रीजनिंग खुद से पढ़ने के लिए क्यों बोल रहा हूँ, उससे आपकी मैथ मजबूत होगी और तभी आपका नंबर आएगा। तो इस स्ट्रेटेजी से आपको पढ़ाई करनी है जिनको मैथ बिल्कुल नहीं आती। अब जिनकी जीके कमजोर है उनको ये जो छह घंटे वाला मेरा तीन घंटे वाला टाइम मैं मैथ का बता रहा हूँ, उसको कन्वर्ट करके जीके ढाई घंटे की जगह चार घंटे कर लेनी है। यानी जो पार्ट कमजोर है तो पहले तीस दिन में इसी को फॉलो करना है। ये कितने दिन के लिए बता रहा हूँ, मैक्सिमम ये फॉलो करनी है आपको तीस से पैंतालीस दिन तक। उसके बाद में थोड़ा सा चेंज करेंगे, क्यों देखते हैं आप में क्या बदलाव आता, उसके हिसाब से फिर अगला पड़ाव हम लेंगे। ठीक है लाडलो, इस हिसाब से आपको तैयारी करनी। अब ऑनलाइन माध्यम से आप तैयारी करना चाहते हो वो तो मैंने बता दिया, आप Commando Academy का APPLICATION डाउनलोड कर लो, एक तारीख से बैच शुरू होगा और एडमिशन ले लो अभी से, फिर बाद में क्रैक हो जाएगी सीट। ठीक है, उसकी गारंटी है कि आपके पेपर में क्या आएगा, उसमें पढ़ाई में से बाहर नहीं आएगा, इसकी सौ परसेंट की गारंटी है मेरी। अब ऑफलाइन जो बच्चा अकेडमी में आके तैयारी करता है गारंटी बैच में, उसके लिए पाँच ग्यारह से बैच शुरू होगा। ठीक है, पाँच ग्यारह दो हज़ार बाईस से। यहाँ आने का फायदा ये है कि यहाँ पर जैसे घर पे आपके बारह घंटा पता नहीं आप पढ़ पाओगे नहीं पढ़ पाओगे, यहाँ पर बारह घंटे से चौदह घंटे की गारंटी है हमारी कि हम बारह घंटे से चौदह घंटे आपको पढ़ाएंगे ही पढ़ाएंगे। इसमें बिल्कुल एक मिनट भी आप वेस्ट नहीं होने देंगे। ये तो आपको पढ़ना ही पड़ेगा डंडे की नोक पर। ठीक है, इसीलिए हमारे पिछली बार इक्यावन में से चालीस बच्चे पास हैं और इस पास तो ये आंकड़ा बहुत ऊपर जाएगा, ये गारंटी है हमारी। क्यों? क्योंकि हमारे बच्चे पहले से भी तैयारी कर रहे हैं। अब जो भी बच्चा इसमें आता है उसमें हम सत्तर दिन के अंदर अंदर कोर्स करा देंगे। ठीक है, और कोर्स के साथ में इसमें फायदा ये हो जाता है कि जैसे टॉपिक होता है वैसे ही हर रोज टेस्ट रहता है। तो इस बार क्या है, नंबर उसी का आएगा जिसका स्पीड मजबूत होगी। क्यों? क्योंकि साठ मिनट का समय है, क्वेश्चन है अस्सी, अस्सी क्वेश्चन और साठ मिनट का समय, यानी सबसे ज्यादा आपको क्या लगाना है, प्रैक्टिस सेट लगाने हैं, टेस्ट सीरीज सबसे ज्यादा। तो यहाँ पर हम ओएमआर पर टेस्ट लेते हैं और वीकली नहीं एवरी डे टेस्ट होता है। पिछली बार भी आपने देखा होगा हम सुबह चार बजे टेस्ट लेते थे बच्चों का, क्यों? कि रात को वो पढ़ सके, सुबह टेस्ट में अच्छे नंबर ला सके, सुबह चार बजे सर्दियों में। और इस बार भी वही होगा, हम सुबह उठते ही सबसे पहले टेस्ट लेते हैं, फिर दोपहर के रेस्ट खाना खाते हैं टेस्ट लेते हैं, दिन में दो टेस्ट, ताकि उनकी क्या हो, स्पीड हो और टारगेट बना रहे। ये फिक्स स्ट्रेटजी पर हम एग्जाम दिलवाएंगे इस बार। ठीक है लाडलो, तो आप तैयारी कर सकते हो, इसके लिए घबराने की जरूरत नहीं है। दोनों तरीके से अकेडमी आना चाहते हो, नीचे दिए गए नंबर पे आप कॉल कर सकते हो। Kuchaman City Rajasthan में हमारी अकेडमी, रिजल्ट की सौ परसेंट की गारंटी है, अगर सिलेक्शन नहीं होता तो फीस वापस।
गारंटी बैच में सिलेक्शन नहीं तो फीस वापस है, ये भी ध्यान रखना, ठीक है। बाकी आप इस माध्यम से तैयारी करिए, आपकी हंड्रेड परसेंट नौकरी लग जाएगी। जो बच्चा ऑनलाइन पढ़ रहा है उसकी भी बता दी, ऑफलाइन पढ़ रहा है उसकी भी बता दी, और जो बुक से पढ़ रहा है, अगर आपने पहले तैयारी की है तो आप बुक से पढ़ सकते हो, अन्यथा आप केवल बुक से नहीं पढ़ सकते। मेरी बात कान खोल के सुन लेना। क्यों? क्योंकि सेवेंटी फाइव डेज का समय है। आप बोलोगे गुरुजी बुक के लिए मना क्यों करो, जो बच्चों ने बिल्कुल तैयारी नहीं की है उसके समझ में ही नहीं आएगा पिछहत्तर दिन तक बुक से क्या पढ़ना है क्या नहीं पढ़ना है, इसलिए बोल रहा हूँ, ठीक है। समय कम है, इस चीज को ध्यान में रखिए और तैयारी करिए, कोई टेंशन नहीं, ठीक है। जय हिंद, जय भारत, लाडलो।